हेलो एवरीवान कैसे है आप ता फ्रेंड आई हो पाप सा बच्चे होंगे और अभी चल रहा है समरी स्पेसल रेसेपी तो समर में मैंगो का सीजन होता है तो आज मैं आपके लिए न्यूर रेसेपी लेके आई हूँ जो की है फ्रूटी तो हम घर में आसानी से फ्रूटी कैस बना सकते है जिसे बच्चे बड़े सभी खुष हो जाएंगे तो चलिए बनाना स्टार्ट करते है इसके लिए देख सकते है मैं ने समागरी हूई हूँ और इसके बाद हम एक कडाही गरम करेंगे और उसमें पानी जो है उसे डाल देंगे और मेरा जो मैंगो है कटा हुआ और कच्चा और पक़्का दोनों को डाल देंगे दोनों डालना जरूरी होता है क्योंकि टेस्ट बहुत अच्छा आता है जब हम डालते है तो फ्रूटी कależ जो है एकड़ा खटा मीठा है मतलब अच्छा टेस्ट आता है ौर इसे आप एक बदर बनाएंगे तो आप बार ब बना कर रख सकते हैं इसे आप कम से कम हपता दिन तो पी ही सकते हैं तो मैं आपको हपता दिन 15 दिन भी आप रखेंगे फ्रीज में कुछ खराब नहीं होता है आप बना कर सकते हैं और जब भी आपको तूरंद पीना है आप तूरंद इसे पी सकते हैं तो इसे बनाना बहुत आपासान होता है। देख सकते हैं। मैं दोनों आम को ले ली हूँ पानी को ले ली हूँ और शक nghi algurar सबू फंचा मिनट में मेश होगær हो जाए। अब मैं गैस को बन करती हूं। और इसे देख सकते हैं कि जो हमारा आम है वो अच्छे से पक चुका है इसे हम मैशर की सायता से मैश कर सकते हैं और नहीं तो सीधा ठंडा होने पर हम इसे ग्राइन कर सकते हैं अभी भी इसका खुजबू आना सुरू हो गए एक दम फ्रूटी के जैसे जब इसे आप बनाते रहेंगे तो उसी टाइम में आपको खुद पता चल जाएगे कि वाकई में फ्रूटी का खुजबू आने लग जाता है इतना जितना अच्छा टेश्टी लगता है कि बस तुर जाता है और नहीं हो रहा है तो हम इसे एक बर ग्राइंड कर देते हैं जिससे की अच्छे से मिक्स हो जाता है अच्छे से जो इसका प्यूरी है वह निकल जाता है तो सबसे अच्छा आपस नहीं होता है कि हम इसे ग्राइंड ही कर लें तो चलिए ग्राइंड करने के लिए फ्रका सब खंडा हने देते हैं मैं जिसे कर देंगे घ्राइण कर लीड़ होँ त्लब से मोटा चणि होता है जिसे हम पनावगरा चांते हैं उससे हम चांद लाजन देंगे numéro कतो बाशंता है लिए अघ्राइण कर देगे रखने घ्राइंगएно हो तो अच्छा कलर आता ही है तो यह देख सकते हैं यह मेरे पास थोड़ा साइज का चंड़नी है बड़ा छेद वाला ही लीजिए जिसे के अच्छे से यह चंड जाएगा और इसे आप छान लीजिए और अभी मैं एक रेसेपी और शेयर की थी फ्रेंस जो की है आमरस या आम पापर बोलते हैं जैसे कि आप लोग बनाती होंगे उसे आप में थोड़ा सा गेस में गरम करके बनाए जाता है पर राजिस्थानी स्टाइल में फ्रेंस ऐसा नहीं करते है उसे सिदा बस पीस के और लाइब बटेन दोनों पर दे दूँगे आप देख लेज़िए बहुत अच्छी रेसेपी है और बहुत जल्दी बन जाता है आप अगर बनाने का मन भी ने रहेगा और आप देखेंगे तो आपको आपको आकई में बहुत अच्छ लगे कह कि आप बना कर मानेंगे क्य तो सभी को हमें अच्छे से छान लेना होता है जिसे की चिखना, स्मूथी, पेश्ट हमें मिले जैसे की पना को करते हैं वैसे ही तो इसे अच्छे से पूरा हम छान लेते हैं अच्छे से और इसे आप बना कर इस्टोर करके फ्रीज में रख सकते हैं या पर 15 दिन भी आप इसे इस्टोर कर सकते हैं खराब नहीं होता है यह जिसे हम पना को इस्टोर करते हैं वैसे ही पना की रेसेपी भी में पिछले साल डाली हुई थी इस साल भी आपके लिए डाल दूंगी पर अभी मेरा बना नहीं है तो अब इसे हम सर्व कैसे करेंगे त आधा गलास पानी ले लिजें थंड़ा पानी ले लिजें नार्मल पर फ्रूटी है फ्रूटी थंड़े में अच्छा लगेगा तो यह देखिए आप पानी भी ढाल दी हूं और चाहो तो आप आइस क्यूब भी डाल सकते हैं और भास ठंड़ा ठंड़ा चीजिल मजा तो देखिए मेरा मैंगो फूटी बनके तयार है मेरे बेटे का तो फेवरेट है हम इससा जीत करते रहता है तो मैं इसलिए भी उसके लिए बनाई थी तो आप लोगों से सेयर कर दी हूँ रेसे पी कैसा लगा बताईएगा और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आये होंग तो चले फ्रेंड हम अगले वीडियो मिलते हैं एक और नए मेंगो रेसेपी के साथ तब तक लिए टेक क्या आप